नमस्कार, आप देख रहे हैं news Aapka. पंद्रह लाख का माओवादी छोटू खेरवार मारा जा चुका है। उसका शव एक खेत में मिला है। पूरी रिपोर्ट बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको मैं कुछ वीडियो दिखाना चाहता हूं कि अगस्त के महीने में पुलिस के द्वारा उसके गांव जाकर इश्तेहार चिपकाए गए थे। कुर्की जब्ती को लेकर अनाउंस भी किया गया था। सबसे पहले वो वीडियो देखिए, उसके बाद मैं ये पूरी रिपोर्ट दिखाऊंगा कि कैसे छोटू खेरवार, जो कि पंद्रह लाख का इनामी नक्सली था, वो कैसे मारा गया।
सुनो सुनो सुनो। सुनो सुनो सुनो। आज दिनांक 18 अगस्त 2024 को समय साढ़े चार बजे लातेहार जिला के ग्राम सिकित के निवासियों को सूचित किया जाता है कि एसटी नंबर चौवन चौबीस बारह थाना कांड संख्या एक ऑब्लिक दो हजार सत्रह के अभियुक्त छोटू खेरवार उर्फ छोटू जी उर्फ सुजीत जी पिता नरेश सिंह उर्फ ननका पाहन ग्राम सिकित का रहने वाले के विरुद्ध नक्सली संगठन के लिए गंभीर अपराध करने के आरोप में मामला दर्ज किया गया था। इसके जवाब में ये अभी तक माननीय न्यायालय में अपना पक्ष नहीं रखा और फिरार चल रहा है। इस पर माननीय न्यायालय द्वारा इनके विरुद्ध इश्तेहार जारी किया है। माननीय न्यायालय के इश्तेहार के अनुसार 30 दिनों के अंदर अभियुक्त छोटू खेरवार को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत होना है। यदि फिर भी अभियुक्त माननीय न्यायालय के आदेश का पालन नहीं करता है तो इसके विरुद्ध कुर्की अधिपत्र जारी करते हुए इसके घर के सारे चल अचल संपत्ति को जब्त कर ली जाएगी। माननीय न्यायालय का यह इश्तेहार अभियुक्त के घर के दरवाजे, इसके परिजनों के घर तथा गांव में चिपकाया जा रहा है ताकि सभी को पता चल जाए कि छोटू खेरवार को 30 दिनों के अंदर माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत होना है, नहीं तो इसकी सारी चल अचल संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा।
jharkhand में नक्सल गतिविधियों का आरोपी और पंद्रह लाख रुपए का इनामी छोटू खरवार मारा गया है। उसकी मौत आपसी लड़ाई के दौरान हुई है। यह घटना 25 नवंबर को रात के समय लातेहार जिले के नवाडी क्षेत्र में हुई है। छोटू खरवार पर सौ से ज्यादा नक्सली घटनाओं में शामिल होने का भी आरोप था और jharkhand सरकार ने उस पर पंद्रह लाख रुपए का इनाम भी घोषित किया था। छोटू खरवार, जिसका असली नाम सुजीत उर्फ बिरजू सिंह था, jharkhand के सबसे बड़े नक्सलियों में से एक था। उसकी हत्या आपसी रंजिश के कारण हुई है, ऐसा बताया जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक माओवादियों के बीच में हाल में ही तनाव बढ़ गया था और इस वजह से वे भीमा पांव जंगल के पास एक समझौते के लिए इकट्ठा हुए थे। समझौते के दौरान माओवादियों के बीच हिंसा हुई और एक माओवादी ने गोली चला दी, जो सीधे तौर पर छोटू खरवार को लग गई। गोली लगने के बाद मौके पर ही वह गिर पड़ा और उसकी मौत हो गई है। आप तस्वीरों के माध्यम से देखिए, या पंद्रह लाख इनामी माओवादी छोटू खरवार का जो है वो शव है। इसके बाद हमलावरों ने उसका शव छोड़कर जंगल की ओर फरार हो गए। पलामू के डीआईजी Y S Ramesh ने इस घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि जंगल में एक शव मिला जो छोटू खेरवार का है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है और हत्या के कारणों का पता ला फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है और हत्या के कारणों का पता लगाने की कोशिश भी कर रही है। छोटू खेरवार jharkhand के छिपादोहर इलाके का रहने वाला था और माओवादियों के कोयल संघ जोन का इंचार्ज भी था। वह टेरर फंडिंग के मामलों में भी आरोपी था। 2018 में राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी। यह मामला 21 दिसंबर 2016 का है, जब लातेहार के बालूमाथ थाने के पुलिस ने एक व्यक्ति को तीन लाख रुपए के साथ गिरफ्तार किया था। उस व्यक्ति ने पुलिस को बताया था कि यह रकम जो है छोटू खेरवार की थी, जो उसे नक्सल गतिविधियों के लिए उपयोग करने के लिए दी गई थी। छोटू खेरवार की मौत से jharkhand में नक्सली गतिविधियों को लेकर नया मोड़ आ सकता है। हालांकि यह भी माना जा रहा है कि नक्सलियों के बीच की रंजिश के वजह से उसकी जान गई है।